नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं स्किन से जुड़ी हर प्रॉब्लम को दूर करने के लिए होममेड रेमेडीज के बारे में, जो कि औषधि रामबाण साबित होती है किसी भी प्रकार की स्किन की प्रॉब्लम में। जी हाँ, चाहे वो पिंपल्स हों, चाहे झुर्रियाँ हों, चाहे स्किन को टोन करना हो, यानी कि आपका रंग डार्क हो गया हो, डार्क सर्कल की प्रॉब्लम हो, आंखें के नीचे काले घेरे बन गए हों, या फिर फेस आपका टैनिंग हो गया है या स्किन, इन सभी चीज़ों को दूर करने के लिए ये बेहद ही कारगर औषधि है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं इसके लिए आपको चाहिए होगा आइस, लेकिन आइस में क्या मिक्स करना है और कैसे करना है वो हम आपको बता रहे हैं, ये इम्पोर्टेंट है। जी हाँ, आइस में आपको मिक्स करना होगा पहले से ही ग्रीन टी और मिंट, यानी कि पुदीना, green tea leaves, mint leaves, जी हाँ, यानी कि पुदीने की पत्तियाँ। आपको करना क्या है कि आप जिसमें फ्रीजर में जमाते हैं बर्फ़, उस फ्रीजर में बर्फ़ जमाने से पहले जैसे ही आप पहले क्या करते हैं, पानी उबालिए। पहले दो कप पानी ले लीजिए, उसको उबालिए अच्छे से। जब वो उबलने लगे तब उसमें आप ग्रीन टी की पत्तियां छोड़ दीजिए। ध्यान रखें कि आप टी बैग्स भी यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ग्रीन टी बैग्स की जगह पर डायरेक्ट पत्तियां इस्तेमाल करते हैं तो वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि उसका रिजल्ट अच्छा देखा गया है। तो आप डायरेक्ट पत्तियों का इस्तेमाल करें ग्रीन टी की। इसके बाद आप पानी उबल गया है, उसमें ग्रीन टी आपने डाल दिया, फिर उसको ठंडा होने दीजिए और फ्रीज़र में डाल दीजिए। इसके बाद फ्रीज़र में डालने से पहले उसमें पुदीने की पत्तियां भी डाल दीजिए, थोड़ी-थोड़ी हर पार्ट में आप थोड़ा-थोड़ा करके डाल दीजिए पुदीने की पत्तियां, और बर्फ़ बनने दीजिए। जमने के लिए सात आठ घंटा फ्रीजर में छोड़ दीजिए। जब वो जम करके बर्फ़ बन जाएगी, उस बर्फ़ को आपको लेना है और आपको स्किन धो लेना है सबसे पहले अपने, यानी कि फेस की, और उस बर्फ़ को आपको लेना है कपड़े में। जी हाँ, कॉटन का सफ़ेद कपड़ा हो तो सबसे अच्छा होता है, उसमें इसको लीजिए। इसके बाद जब वो गीली होने लगे कप कॉटन के जो कपड़ा आपने लिया है, जिसमें आपने बर्फ़ का टुकड़ा लिया है, उससे आपको अपनी स्किन को सर्कल नुमा, यानी कि वृत्ताकार, गोल आकार में आपको मर्ज करते हुए पूरी स्किन पर मालिश की ढंग से लगाना है। जहाँ जहाँ भी आपको प्रॉब्लम लगती है, चाहे किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम हो, चाहे स्किन में आपके झुर्रियाँ हों या फिर स्किन काली हो या फिर स्किन में डेड हो, स्किन आपकी सुंदर ना दिखती हो, डिहाइड्रेटेड हो, ये सारी प्रॉब्लम इससे दूर हो जाएंगी। बस इसको लगाना होता है आपको नियमितता के साथ। ये बेहद ही कारगर औषधि के रूप में कार्य करती है। और आप सभी जानते हैं कि मिंट में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण भी पाए जाते हैं, जिसकी बदौलत आपको इन्फेक्शन के चांसेस भी कम हो जाते हैं। इसके साथ साथ ही ग्रीन टी भी एंटीऑक्सीडेंट का अच्छा एक स्रोत है, जिसकी बदौलत आपकी स्किन जो है हाइड्रेटेड भी रहती है और पूर्ण पोषण मिलने के साथ साथ चमकदार बनी रहती है। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए, जिसके सहारे आप अपनी स्किन का ख्याल रख सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।